हेलो एवरीवन, आइए विश्लेषण करें आज के The Hindu की मुख्य सुर्खियों का। शुरुआत करेंगे फ्रंट पेज से। I L and F S ignored risk assessment reports while extending loans, says audit. I L and F S की फॉरेंसिक ऑडिट रिपोर्ट में कुछ एंटिटीज को बड़े-बड़े लोन्स देने के तरीकों में गंभीर चूक पाई गई है। इसमें यह पाया गया है कि उन्हें, इन एंटिटीज को ये लोन्स इस इंटरनल रिस्क असेसमेंट के बावजूद दिया गया कि वे उधारकर्ता वित्तीय संकट में है, they were in financial stress. साथ ही साथ विभिन्न उदाहरणों द्वारा यह भी पाया गया है कि इस इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग कंपनी के डायरेक्टर्स ने लिक्विडिटी इश्यूज फेस कर रहे उधारकर्ताओं को नेगेटिव स्प्रेड पे लोन प्रदान किए हैं। नाउ ये नेगेटिव स्प्रेड क्या होता है? नेगेटिव स्प्रेड तब उत्पन्न होता है जब उधार पर ली गई राशि पर लगाया जाने वाला इंटरेस्ट रेट उधार रकम पर भुगतान किए गए इंटरेस्ट रेट से कम होता है, तब उत्पन्न होता है ये नेगेटिव स्प्रेड। आइए नजर डालते हैं इस रिपोर्ट के कुछ फैक्ट्स पे, जिसमें I L and F S के कुछ ट्रांजैक्शंस, कुछ लेन देन पर सवाल खड़े किए हैं। उधारकर्ताओं, जो कि कंपनीज का एक समूह है, उन्होंने 2502 करोड़ रुपए I L and F S financial services से उधार लिए ताकि वो अपने करंट लोन को चुका सके, रीपे कर सके। बावजूद इसके कि रिस्क टीम ने नकारात्मक मूल्यांकन का आकलन किया था, डायरेक्टर्स ने 2400 करोड़ रुपए लोन्स के लिए अप्रूव किए। 2270 करोड़ रुपए के लोन्स जो कि थर्ड पार्टीज को दिए गए थे, इन लोन्स को I L and F S group companies को फंड्स प्रदान करने के लिए इस्तेमाल किया गया, यूज किया गया। डायरेक्टर्स ने 1922 करोड़ रुपए के लोन सैंक्शन किए, वो भी फाइनेंशियली स्ट्रेस्ड कंपनीज को, आर्थिक रूप से तनावग्रस्त कंपनियों को, या तो नेगेटिव स्प्रेड पे या फिर लिमिटेड स्प्रेड पे। 541 करोड़ रुपए के फंड्स जो कि शॉर्ट टर्म, लघु अवधि के लिए उधार पर लिए गए थे, लेकिन उन्हें संभावित रूप से लॉन्ग टर्म, दीर्घावधि के लिए इस्तेमाल किए गए। और अंत में I L and F S financial services से 145 करोड़ रुपए उधारकर्ताओं ने सिर्फ इसलिए लिए ताकि वे अपने करंट डेप्ट ऑब्लिगेशन, अपने करंट लोन को चुका सके। Next is ICC rejects request to isolate Pakistan. International Cricket Council ICC की बोर्ड मीटिंग में BCCI, Board of Control for Cricket in India की इस अपील को कि ऐसे देश जो कि आतंकवाद को सहयोग देते हैं, उन्हें सपोर्ट करते हैं, बिना पाकिस्तान का नाम लिए, ऐसे देशों को हमें आइसोलेट कर देना चाहिए, उन्हें अलग छोड़ देना चाहिए।
समर्थन नहीं मिल पाया है। ये मीटिंग शनिवार को दुबई में रखी गई थी। बीसीसीआई ने ये अपील पुलवामा आतंकी हमले जो कि 14 फरवरी को हुआ था और जिसमें 40 सीआरपीएफ के जवान मारे गए थे, इसके अनुसरण में की थी। Next is India fortifying case to put Jaish on ban list. France द्वारा समर्थन प्राप्त भारत अब एक नया प्रस्ताव तैयार कर रहा है ताकि जैश ए मोहम्मद के प्रमुख मसूद अजहर को बैन लिस्ट में डाला जाए। सिक्योरिटी एजेंसीज ऐसे नए विवरणों को, न्यू डिटेल्स को जुटाने में लगी है कि इस आउटफिट से न केवल भारत को लेकिन वेस्ट को, पश्चिमी देशों को भी खतरा है। आइए एक नजर डालें मसूद अजहर की अर्ली लाइफ पे। अर्ली 1990s में अजहर हरकतुल अंसार का जनरल सेक्रेटरी बन गया और फिर विश्व भर में घूमने लगा ताकि वो रिक्रूटमेंट कर सके और फंड रेज कर सके अपने जिहाद का संदेश, अपने जिहाद का पैगाम फैलाने में। फिर अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे में वो एक यूके के fund raising cum recruitment tour में एंटर हुआ, वहां शामिल हुआ और ऐसे लोगों से कांटेक्ट बनाए जो कि उसके टेरर प्लॉट के लिए ट्रेनिंग और लॉजिस्टिकल सपोर्ट, प्रशिक्षण और तार्किक समर्थन दे सके। फिर जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे में अजहर हरकतुल मुजाहिदीन आका हरकतुल अंसार का हिस्सा था और उन्नीस सौ चौरानवे में नफरत फैलाने के लिए भारत में उसे गिरफ्तार कर लिया गया। दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे में एच यू एम हरकतुल मुजाहिदीन ने पांच यूरोपियंस को मार दिया था जो कि अजहर की रिहाई की मांग कर रहे थे। और उन्नीस सौ निन्यानवे में जब आई सी एट वन फोर के अपहरण किए गए यात्रियों के बदले जब भारत ने अजहर को छोड़ दिया, रिलीज कर दिया, तो उसने जैश ए मोहम्मद बनाई। यानी जैश ए मोहम्मद उन्नीस सौ निन्यानवे में संचालित की गई थी। Next is Rajdhani Express turns 50, passengers pampered with Rosogollas. Bharat की पहली राजधानी एक्सप्रेस जो कि 1960 के दशक में स्पीड और लग्जरी के रूप में भारतीय रेलवे में एक क्रांति लेकर आया था। रविवार को इसे पूरे 50 साल हो गए हैं। इस अवसर पर इस ट्रेन को लाल और पीले मैरीगोल्ड फूलों से, गेंदे के फूलों से सजाया गया। ईस्टर्न रेलवे के अधिकारी ने यह बताया कि इस कोलकाता नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस ने अपनी पहली यात्रा 3 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर में हावड़ा से शुरू की थी। ये देश की पहली fully air condition high speed train थी जो कि 1450 किलोमीटर की यात्रा सिर्फ 17 घंटे और 20 मिनट में तय कर लेती थी।
Next is UK offers collaboration in fighter tech carriers. United Kingdom ने भारत को फिनिश्ड प्रोडक्ट, तैयार उत्पाद ऑफर नहीं किया है, लेकिन एयरक्राफ्ट कैरियर्स बनाने के लिए और फ्यूचर फाइटर एयरक्राफ्ट तकनीक के लिए उसने अपना कोलैबोरेशन और कोऑपरेशन, अपना सहयोग ऑफर किया है। भारत में British high commissioner in India Dominic Asquith ने ये बताया कि ये कोई सेलिंग प्रपोजिशन नहीं है, यानी ये कोई बिक्री का प्रस्ताव नहीं है, ये एक पार्टनरशिप बिल्डिंग एक्सरसाइज है जिसके चलते यूनाइटेड किंगडम और भारत फ्यूचर डिफेंस टेक्नोलॉजीज में सहयोग करेंगे। Next is SpaceX capsule docks on ISS. रविवार को नासा और स्पेस एक्स ने यह कंफर्म किया है एक लाइव ब्रॉडकास्ट के दौरान कि स्पेस एक्स का New Dragon capsule International Space Station पे सफलतापूर्वक डॉक कर चुका है। ये मिशन सिर्फ एक टेस्ट लॉन्च था जिसमें कैप्सूल के अंदर सिर्फ एक डमी सवार था। इसके बाद इस साल के अंत में एक मैंड फ्लाइट, मानवयुक्त उड़ान शेड्यूल की गई है। बढ़ते हैं आज की आखिरी खबर की तरफ। Mudra, one lakh crore more has to be lent. वर्तमान वित्तीय वर्ष को खत्म होने में एक महीने से भी कम वक्त बचा है, इसीलिए बैंक्स को अब ओवरटाइम करना पड़ेगा ताकि वो मुद्रा के लोन लेंडिंग टारगेट जो कि तीन लाख करोड़ रुपए है वहां तक पहुंच सके, क्योंकि 22 फरवरी तक इस तीन लाख करोड़ में से सिर्फ दो लाख करोड़ रुपए ही उधार दिए गए हैं। और 22 फरवरी तक भी micro units development and refinance agency limited Mudra scheme के अंतर्गत सिर्फ दो लाख दो हजार छह सौ अड़सठ करोड़ रुपए दिए गए हैं, जबकि सैंक्शन अमाउंट था दो लाख दस हजार सात सौ उनसाठ पॉइंट फिफ्टी वन करोड़। इसी के साथ हमारा आज का विश्लेषण यही समाप्त होता है। The Hindu के daily current affair videos Hindi में देखने के लिए हमारे YouTube channel A aashahyoungias को सब्सक्राइब करें, बेल का बटन दबाना ना भूलें।